Hello friend, tricks for all students में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम इस video में बहुसांस्कृतिकवाद यानी कि Multiculturalism को पढ़ने जा रहे हैं। तो friends, video पूरा देखें ताकि इससे संबंधित सभी बातें आपको समझ में आ सकें। तो friends, पहला इसका अर्थ देख लेते हैं। तो friends, बहुसांस्कृतिकवाद का सिद्धांत समाज के भीतर विविध सांस्कृतिक समूहों तथा अन्य प्रकार के असामान्य लोगों को न केवल मान्यता प्रदान करता है, बल्कि यह भी मानता है कि इनमें से किसी को किसी दूसरे से उत्कृष्ट या निकृष्ट ना समझा जाए। कहने का मतलब यह है कि बहुसांस्कृतिकवाद एक ऐसा सिद्धांत है जो समाज में अलग-अलग संस्कृति के लोग रह रहे हैं, समूह रह रहे हैं समाज में, तथा जो असामान्य लोग रह रहे हैं, जैसे कि कुछ आदिवासी, अश्वेत और श्वेत लोग, जो असामान्य थोड़े से लोग होते हैं, उन सभी को एक बराबर की मान्यता प्रदान करने की बात करता है। मतलब समाज में रहने वाले प्रत्येक सांस्कृतिक समूह को तथा जो असामान्य लोग हैं उन सभी को एक बराबर दर्जा दिया जाए। इसके साथ ही बहुसांस्कृतिकवाद किसी को उत्कृष्ट या किसी को निकृष्ट यानी को किसी की यानी कि किसी को अच्छा या किसी को बुरा नहीं मानता है। आज विश्व के बहुत सारे देश बहुसांस्कृतिक समाजों से बने हैं, मल्टीकल्चरल सोसाइटी से बने हैं। कहने का मतलब यह है कि कई सारे देश ऐसे हैं जहां पर कोई एक संस्कृति नहीं है, वहां एक से ज़्यादा संस्कृति है। जैसे कि अगर हम भारत की बात करें, अमेरिका की बात करें, इंग्लैंड की बात करें, तो यहाँ पर आज के टाइम पर एक संस्कृति नहीं है, एक से ज़्यादा संस्कृति के लोग रहते हैं। इनमें विविध संस्कृतियों से जुड़े लोग और भिन्न-भिन्न संजातीय समूह एक साथ मिलकर रहते हैं और इसी को बहुसांस्कृतिकवाद कहा जाता है। संजातीय समूह का अर्थ है कि कुछ ऐसे लोग जो कि अपने आप को समाज से अलग रखते हैं, जिनका रीति रिवाज अलग है, जैसे कि आदिवासी, वो समाज में रहते तो हैं परंतु उसके उससे हट कर रहते हैं, अपने रीति रिवाजों को छोड़ते नहीं हैं, बनाए रखते हैं। जब अलग-अलग संस्कृति के लोग और संजातीय समूह एक साथ मिलकर रहते हैं तो उसी को बहुसांस्कृतिकवाद कहा जाता है। जैसे कि बहुसांस्कृतिकवाद किसी समुदाय के भीतर विभिन्न संस्कृतियों को फलने फूलने और एक दूसरे के प्रति सम्मान की भावना विकसित करने की प्रेरणा देता है। friends, कहने का मतलब ये है कि बहुसांस्कृतिकवाद एक मानवीय विचारधारा है। ये समाज में जितनी भी संस्कृतियां हैं उन सभी संस्कृतियों के अस्तित्व को बनाए रखना चाहती है और सभी संस्कृतियों को एक बराबर का सम्मान दिलाना चाहती है। ये चाहती है कि अगर भारत में यूरोपीय संस्कृति के लोग हैं और भारतीय संस्कृति के भी लोग हैं तो दोनों संस्कृतियों को बराबर का सम्मान मिले। ऐसा ना हो कि यूरोपीय संस्कृति को ज़्यादा अच्छा माना जाए या भारतीय संस्कृति को बेकार माना जाए। अगर एक समाज में अलग-अलग संस्कृति के लोग हैं तो उनको एक बराबर सम्मान दिया जाए और सभी के अस्तित्व को बनाए भी रखा जाए। ऐसा ना हो कि छोटी संस्कृतियों को ख़त्म ही कर दिया जाए, ऐसा ना हो। तो यही बहुसांस्कृतिकवाद है।
तो आइए friends एक एग्जाम्पल देख लेते हैं जिससे हमें और अच्छे से समझ में आ जाएगा। जैसे कि भारत, भारत के सभी नागरिकों को इंडियंस या भारतीय कहा जाता है। भले ही भारत में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन या इत्यादि धर्म के लोग रहते हैं, परंतु सभी को इंडियंस या भारतीय कहा जाता है। मतलब कहने का ये है कि भारत में सभी नागरिकों को एक समान दर्जा दिया जाता है, चाहे वो कोई भी संस्कृति फॉलो करे या वो किसी भी धर्म से हो, किसी भी भाषा से हो। जैसे कि पंजाब, जम्मू कश्मीर, यहाँ पे अलग-अलग भाषाएं भी बोली जाती हैं, परंतु इन सभी जगहों के लोगों को इंडियंस या भारतीय कहा जाता है, मतलब एक समान दर्जा दिया जाता है। अब देख लेते हैं कि भारत में अलग-अलग संस्कृति के लोग हैं। तो जैसा कि हम जानते हैं हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, ये सभी अलग-अलग धर्म हैं, तो अलग-अलग रीति रिवाजों को मानते हैं ये। इसके अतिरिक्त भारत में अलग-अलग जगहों पर भी संस्कृति बदलती रहती है। जैसे कि पंजाब की संस्कृति अलग है, वहाँ के लोगों का खान-पान, पहनावा अलग है। जम्मू कश्मीर में जाएंगे तो वहाँ का पहनावा अलग है, खान-पान अलग है। इसी तरह यूपी, राजस्थान, हरियाणा, गुजरात, केरल, नागालैंड इत्यादि जगहों पर खान-पान लोगों का, लोगों की वेशभूषा, क्या कपड़े पहनते हैं, लोगों किस धर्म को फॉलो करते हैं, उनका रहन सहन, उनका घर बनाने का तरीका, ये सब अलग है, भाषा बिल्कुल अलग है। कहने का मतलब यह है कि भारत में बहुसांस्कृतिक समाज पाया जाता है, मतलब अलग-अलग संस्कृति के लोग भारत में रहते हैं और सभी संस्कृति के लोगों को एक समान दर्जा दिया जाता है और इसीलिए सभी को भारतीय कहा जाता है। ऐसा नहीं है कि हिंदुओं को वोट देने का अधिकार है और मुस्लिमों को वोट देने का अधिकार नहीं है। इन सभी धर्मों को वोट देने का अधिकार है और इन सभी धर्मों के वोट का अधिकार, वोट का जो महत्व होगा वो एक बराबर होगा। किसी भी संस्कृति की वोट का महत्व ज़्यादा या कम नहीं होगा, एक समान दर्जा भारत में दिया जाता है। तो कहने का मतलब यही है इस, इस उदाहरण में कि भारत में अलग-अलग संस्कृति के लोग मिलजुल कर रहते हैं। ये बहुसांस्कृतिकवाद का एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। अब हम बात करते हैं कि बहुसांस्कृतिक शब्द का प्रयोग किस प्रकार से शुरू हुआ। तो friends, 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में संयुक्त राज्य अमेरिका यानी कि यूएसए में बहुसांस्कृतिक शब्दावली का प्रयोग यह संकेत देने के लिए किया जाने लगा कि यहूदी अमेरिकी और आयरिश समुदाय, जो कि आयरिश अमेरिकी थे, उन्हें अमेरिकी समुदाय का विधि सम्मत हिस्सा माना जाए। अब अमेरिका में भी बहुसांस्कृतिक लोग रहते हैं। एक समय ऐसा था जब अमेरिका एक खाली महाद्वीप हुआ करता था, वहाँ पर कुछ आदिवासी ही रहा करते थे बहुत कम जन-, जनसंख्या में, जैसे कि रेड इंडियंस। परंतु 15वीं शताब्दी के बाद से कई यूरोपीय कंट्रियों के लोग जैसे कि स्पेन, पुर्तगाल, इंग्लैंड इत्यादि, फ्रांस इत्यादि देशों से लोग अमेरिका में आकर बसने लगे। तो इसी कारण से अमेरिका में अलग-अलग भाषा के लोग रहने लगे, जैसे कि कुछ स्पेनिश बोलते हैं, कुछ फ्रांसीसी बोलते हैं, कुछ इंग्लिश बोलते हैं। इसके अतिरिक्त जो वहाँ पर आदिवासी रहते हैं रेड इंडियंस, उनके, उनके रीति रिवाज तो बहुत ज़्यादा अलग हैं, उनका पहनावा बहुत ज़्यादा अलग है, खान पान बहुत ज़्यादा अलग है, वो दिखते भी थोड़ा अलग हैं। तो बहुसांस्कृतिक शब्द का प्रयोग 19वीं शताब्दी में अमेरिका में शुरू हुआ और वो इसीलिए हुआ कि जो यहूदी, आयरिश और या अन्य अमरीकी हैं, अमेरिका में रह रहे हैं परंतु संस्कृति थोड़ी अलग है, उन सभी को अमेरिका में एक बराबर दर्जा दिया जाए। जो आदिवासी समूह है उन सभी को एक बराबर दर्जा दिया जाए, इसीलिए बहुसांस्कृतिक शब्दावली का प्रयोग किया गया। परंतु अगर हम भारत की बात करें तो भारत में प्राचीन समय से ही बहुसांस्कृतिकवाद पाया जाता रहा है, क्योंकि एक लंबे समय से भारत में हिंदू, मुस्लिम या बौद्ध, जैन जैसे लोग रहते चले आए हैं, या भारत की जो संस्कृति है वो लंबे समय से बहुत विविधतापूर्ण रही है। परंतु भारत में बहुसांस्कृतिक शब्द का प्रयोग पहले या प्राचीन समय में नहीं हुआ, परंतु बहुसांस्कृतिक शब्द का प्रयोग अमेरिका में उन्नीसवीं शताब्दी में शुरू हुआ। अब हम बात करते हैं कि बहुसांस्कृतिकवाद को किस प्रकार से विकसित किया जा सकता है। तो इसके लिए दो स्तर हैं, मतलब दो कार्य करने पड़ेंगे जिससे समाज में बहुसांस्कृतिकवाद विकसित हो सकता है। पहला है कि देश की विभिन्न संस्कृतियों के बीच सहिष्णुता स्थापित हो। जैसे कि अगर देश भारत जैसा देश है तो वहाँ पर हम जानते हैं कि बहुसंस्कृति हैं, तो भाई उन सभी संस्कृतियों में सहिष्णुता यानी कि सहयोग स्थापित होना चाहिए। एक संस्कृति के लोग दूसरी संस्कृति से जलने नहीं चाहिए, बल्कि एक दूसरे का सहयोग करना चाहिए सभी संस्कृतियों को। इसके अतिरिक्त जो राज्य है, जो सरकार है, उसे अपने सभी संस्कृतियों के लोगों को एक समान नागरिकता या मान्यता प्रदान करनी चाहिए ताकि किसी भी प्रकार का भेदभाव ना हो और सभी संस्कृतियां बिना डरे अपने अस्तित्व को बनाए रखें। तो friends, अब हम इसका निष्कर्ष देख लेते हैं। यदि कोई बहुसांस्कृतिक देश, ऐसा देश जहां पर एक से ज़्यादा संस्कृति रहती हैं, बहुसांस्कृतिकवाद की भावना विकसित नहीं कर पाता है तो अंततः वह छिन्न-भिन्न हो जाएगा। कहने का मतलब यह है कि जहाँ पर एक से ज़्यादा संस्कृति रहती हैं और अगर वहाँ पर बहुसांस्कृतिकवाद की भावना विकसित नहीं हो पाती है तो उस देश का बंटवारा हो जाएगा। जैसे कि युगोस्लाविया, युगोस्लाविया में कई संस्कृति के लोग रहते थे, कई सांस्कृतिक समूह रहते थे, परंतु वो बहुसांस्कृतिकवाद की भावना विकसित नहीं कर पाया, जिस कारण से युगोस्लाविया का विखंडन हो गया, उसका बंटवारा हो गया। और ये बंटवारा बहुत ही बुरा था क्योंकि युगोस्लाविया सात टुकड़ों में विभाजित हो गया। युगोस्लाविया के टुकड़ों के फलस्वरूप स्लोवेनिया, क्रोएशिया, मैसेडोनिया और बोस्निया हर्जेगोविना जैसे देश बने। इसके बाद सर्बिया, मोंटेनीग्रो और कोसोवा भी युगोस्लाविया से अलग हो गए। तो वही बात है कि बहुसांस्कृतिकवाद की भावना का विकास जहाँ पर नहीं होगा वहाँ पर देश का बंटवारा निश्चित है। तो friends, इस video में फ़िलहाल इतना ही, और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thank you.